Hello students, today we are meeting to each other through this system or this device after a long gap of time. तो जैसा कि जानते हैं कि क्लास में मुलाकात तो होती ही रहती है, लेकिन बीच में जो छुट्टी का इंटरवल चल रहा है तब तक हम सोचे एक छोटा सा वीडियो और एक ही बार में इन वन शॉट ये पूरा चैप्टर एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कहें तो फिफ्टींथ चैप्टर या कह लीजिए कि सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका ये लास्ट चैप्टर संभवतः जो न्यू कोर्स है उसके अकॉर्डिंग इसकी हम चर्चा करेंगे। और प्रयास ये करेंगे कि पूरा एक ही लेक्चर में पूरा चैप्टर कवर हो जाए और कोई बात एनसीईआरटी की छूटे भी ना। और साथ-साथ जो इन टेक्स्ट क्वेश्चन हैं हम प्रयास करेंगे उसको भी बताते चलें, जिससे चाहे आप नोट बनाना चाहें या इजीली बिना बुक खोले आप पूरी चीज़ जान लेना चाहें तो इस वीडियो से आपको पूरी तरीके से सारा मटेरियल, क्योंकि एनसीईआरटी ही बेस होता है, कोई भी बुक बनती है उसी को इजी बनाने के लिए, अदरवाइज़ इससे बाहर समझाने के लिए भले करें वो ना आए चलेगा, लेकिन इसके बाहर नहीं आता है। तो चलिए, तो चैप्टर 15 इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज, इस चैप्टर का पर्पज क्या है, क्यों ये दिया गया है। सबसे पहले जैसा कि नाम से स्पष्ट है, improvement in food resources. Food हमें जहाँ कहीं से मिलते हैं, all the sources which provide us food are called food resources. And the process of improvement in the food resources, कैसे फूड रिसोर्स को इम्प्रूव किया जाए, हमें मैक्सिमम फूड मिल सके, ये इस चैप्टर में पढ़ेंगे। लेकिन उसके पहले ज़रूरी ये है कि हम ये जान लें कि एक्चुअली इसकी रिक्वायरमेंट ही क्यों हुई, improvement in food resources chapter का कॉन्सेप्ट क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों है, इस पर जोर क्यों दिया गया है। तो अगर इस पर ध्यान देंगे तो हम एनसीईआरटी के थ्रू ही चलते हैं, line to line. We know that all living organism need food. Food की रिक्वायरमेंट क्यों होती है? बॉडी में बहुत से सब्सटेंसेज की रिक्वायरमेंट होती है जिन्हें जनरली हम कहते हैं न्यूट्रिएंट्स। और ये न्यूट्रिएंट्स मिलते कहाँ से हैं? फूड से। अब ये न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट हर लिविंग बीइंग को है, इसलिए, और न्यूट्रिएंट्स फूड से मिलेगा, इसलिए हर लिविंग बीइंग को फूड की रिक्वायरमेंट है। अब न्यूट्रिएंट्स के लेवल पर अगर बात कहें, जैसा कहा गया है कि food supplies protein, carbohydrate, fats, vitamin and minerals. तो these substances protein, carbohydrate, fat, vitamin and minerals are the nutrients which are obtained by the food. Food से इन्हें हमको ऑब्टेन करना है, इसलिए फूड लेना जरूरी है। न्यूट्रिएंट्स बॉडी के लिए जरूरी है और न्यूट्रिएंट्स फूड से मिलेगा, इसलिए फूड जरूरी है।
एक्चुअली रिक्वायरमेंट क्या है, शायद साइंस जब इस चैप्टर को नहीं बताई होगी, जब साइंस वाले नहीं सोच रहे थे तो क्या कंडीशन थी, जरा सोचिए। शायद जो एग्रीकल्चर एरिया थी वो भी कुछ ज़्यादा कम रही समय समय पर, और कमुलेटिव मिला के देखेंगे तो एरिया शायद कम हुई है, चाहे वो मकान बनने से, चाहे रोड बनने से, फैक्ट्री इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, तो इसकी वजह से ज़मीन तो कम होती गई, लेकिन पॉपुलेशन कंटिन्यू बढ़ती जा रही है। ये बात इसमें बताई गई, पढ़ेंगे तो पाएंगे। तो अब ये जो फूड है उसके लिए ये अपने आप दिमाग बात आ गई, अगर आप पॉपुलेशन ये बढ़ रही है इसको हम रोक नहीं सकते, और हमारी जो एरिया है जिस पर एग्रीकल्चरल फार्मिंग होती है उसको बढ़ा नहीं सकते हैं, तो कैसे किया जाए कि एरिया वही रहे लेकिन फूड बढ़ जाए, फूड रिसोर्सेज बढ़ जाएं। तो इसलिए इसकी रिक्वायरमेंट बनी। अब फूड के सोर्स मेनली हैं क्या, तो अगर फूड के सोर्स की बात करेंगे तो मैक्सिमम जो मेन सोर्स है, अल्टीमेट सोर्स है, इनिशियल सोर्स है, वो प्लांट्स होते हैं, और जिनको हम एग्रीकल्चर फार्मिंग के थ्रू ऑब्टेन करते हैं। इसी तरीके से कुछ फूड के दो सोर्सेज हैं, एनिमल हैं और प्लांट्स हैं। तो एनिमल से जो सोर्स प्राप्त करते हैं उसके लिए जानना होगा, एनिमल हस्बेंड्री में इसकी चर्चा करते हैं। तो इसीलिए बात यहाँ पर दी गई है कि we obtain most of this food from agriculture farming and animal husbandry. Animal husbandry से और एग्रीकल्चर फार्मिंग से हमें फूड ऑब्टेन करना है। जैसा कि हमने पहले बताया कि पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, लैंड एग्रीकल्चर फार्मिंग के लिए एरिया घटती जा रही है, इसलिए इम्प्रूवमेंट की बात आई। चलिए मेन चीज़ें, थीम आपने समझ लिया। अब ये सारी कहानी इसी से इसमें दी गई है। लास्ट में हम यहाँ पर आते हैं, ये बात कि the question thus become how do we increase the yield of crop and livestock. तो जो क्रॉप यील्ड है, एग्रीकल्चर फार्मिंग हम करते हैं, कोई भी प्लांट लगाया उसमें जो भी हमें मिलता है वही क्रॉप यील्ड हो गई। क्रॉप से जो कुछ मिलेगा वो क्रॉप यील्ड हो गई। अब क्रॉप से हमें क्या-क्या मिलता है, डिफरेंट टाइप के जो फूड पार्ट्स होते हैं वो सीरियल्स हैं, पल्स हैं, आयल सीड्स हैं, वेजिटेटिव हैं, स्पाइस है, या एनिमल्स के लिए फाडर हैं, क्रॉप जैसे कहते हैं, बरसीम है, चरी बोलते हैं, मेज है। तो ये जो प्लांट सोर्सेज हैं उनसे हमें ये मिलता है। कभी-कभी पूछा गया है सीरियल्स क्या है, तो सीरियल्स का मतलब मेनली अनाज जिसको हम कह लेते हैं, राइस है, व्हीट है, मेज है, बार्ली है। पल्स में जिनसे हमें दालें मिलती हैं, ग्राम है, मूंग है, पी है, उड़द है, पिजन है। इसी तरीके से जिनसे हमें आयल मिलता है, आयली सीड्स हो गए, ग्राउंड नट है, सनफ्लावर है, सोयाबीन है, मस्टर्ड है। वेजिटेबल जिनसे मिलते हैं वो लीफ से, रूट से, स्टेम से, डिफरेंट फार्म पार्ट के हैं जिन, जिनको हम वेजिटेबल्स के रूप में, सब्जियों के रूप में यूज करते हैं। इसी तरीके से मसालों की बात करें तो उसमें स्पाइसेस, चिल्ली है, ब्लैक पेपर है, अदरक है, टर्मेरिक है, ये हो गया। तो जो डिफरेंट पार्ट्स प्लांट के यूज किए जाते हैं उनको हम कैसे यूज करेंगे, या जो दूसरे अदर सोर्सेज होंगे, एनिमल सोर्सेज होंगे, उनकी भी चर्चा करेंगे। तो जब क्रॉप की बात करते हैं उसमें एक बात ये भी आ जाती है कि ये जो डिफरेंट टाइप के प्लांट सोर्सेज हैं, क्रॉप्स हैं, उनको एक और क्लासिफिकेशन जूनियर सेक्शन में पढ़े होंगे कि खरीफ और रबी में भी उनको डिवाइड किया गया है। जैसे खरीफ क्रॉप में आता है सीजन के अकॉर्डिंग कब इनको सो करते हैं, उनके अकॉर्डिंग एटमॉस्फेयर रहता है। तो those crops which are sown in the month of June July and harvested September October, जो जून जुलाई में बोई जाती हैं फसलें और सितंबर अक्टूबर में लगभग तैयार हो जाती हैं, तो उन्हीं को हम खरीफ में रखते हैं। एग्जाम्पल पूछा गया है या दे दिया जाता है ये खरीफ में है या रबी में, तो जान लीजिए खरीफ क्रॉप का सीजन बना दिया गया कि ये जून जुलाई से स्टार्ट करके सितंबर अक्टूबर तक चलने वाली है। और इसका एग्जाम्पल है पैडी है, मेज है, शुगर केन है। तो ये एग्जाम्पल कुछ जानते रहें। इसी तरीके से रबी क्रॉप जो है ये अक्टूबर नवंबर में इसको शुरू करते हैं और मार्च अप्रैल में इसकी हार्वेस्टिंग होती है, यानी कटाई कर लेते हैं क्रॉप यील्ड के लिए। इसमें व्हीट है, ओट है, बार्ली है, पी है, कहने का मतलब गेहूँ है, जौ है, मटर रबी में आता है। तो इसमें आपको याद रखना है कि कौन सी क्रॉप हैं और खरीफ में कौन आती है, रबी में कौन आती है, खरीफ को कब बोते हैं और रबी क्रॉप को कौन बोते हैं। ये एग्जाम्पल आपने जान लिया। अब इम्प्रूवमेंट ऑफ क्रॉप यील्ड में ये जो रिसोर्सेज हमने बताया, इसको इंक्रीज करने के लिए चाहे वो वेजिटेबल का सोर्स हो, चाहे वो सीरियल्स हो, पल्स हो, ऑयल सीड्स हो, ये देखिए रबी खरीफ की चर्चा हम ध्यान भी नहीं दे पाए, यहाँ तक लगभग पहुँच गए, इसलिए ये पॉइंट जो है नोट करना, ये खरीफ यहाँ पर दिया गया। इसी तरीके से फिर ये रबी खरीफ भी इसमें ये वाला पोर्शन ये हो गया। अब आगे हम आते हैं, यहाँ पर फोकस करना है आपको।
ये ज़्यादा लाइनिंग इसमें बन गई, यहाँ इस पॉइंट को हाईलाइट करना है कि <clears throat> the major group of activities for improving crop yield can be classified as. इस पर ध्यान देना है कि जो क्रॉप ग्रुप्स हैं, मैक्सिमम जो वैरायटी ऑफ क्रॉप्स हैं, उस यील्ड को इंक्रीज करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो उस स्टेप पर अगर ध्यान देंगे तो यहाँ तीन बातें बताई गई हैं, नोट करना है। Crop variety improvement, crop production improvement and crop protection management. Simply पहले समझिए, क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट का मतलब है कि अगर हम चाहते हैं यील्ड ज़्यादा हो, उपज ज़्यादा हो, पैदावार ज़्यादा हो, सुल्तानपुर की भाषा में कहें तो उसके लिए जो तीन बातें हैं उनकी मीनिंग क्या है। क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट का मतलब ये है कि जो वैरायटी हो, जो सीड हो, वो अच्छी क्वालिटी का हो। अब मान लीजिए अच्छी क्वालिटी का सीड तो हो गया, लेकिन अब अगर उस सीड को गलत जगह डाल दिया जाए, आप कहें अपने घर में फर्श पर, पक्की फर्श है वहीं पर डाल देंगे, नंबर एक का सीड लाएँगे, तो क्या उसमें यील्ड आ पाएगी, क्या उसका डेवलपमेंट हो पाएगा? तो इसके लिए है सही जगह, कई चीज़ें उसमें आएँगी कि जो सीड है उसमें मैक्सिमम यील्ड कैसे आएगी, उसके लिए जो हम टेक्निक अडाप्ट करेंगे, जिन बातों पर ध्यान देंगे जिससे उसकी यील्ड बढ़ सके, उसे कहते हैं क्रॉप प्रोडक्शन इंप्रूवमेंट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या ध्यान देना है, सीड की वैरायटी कैसी है, दूसरा क्रॉप प्रोडक्शन इंप्रूवमेंट पर ध्यान देंगे, तीसरा क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट। अब जैसे क्रॉप लग गई एग्रीकल्चरल फील्ड में, सीड हमारा वैरायटी उसकी अच्छी है, प्रोडक्शन के लिए जितना एफर्ट करना हमने कर लिया कि मैक्सिमम यील्ड उसमें हो, लेकिन अगर हम प्रोटेक्शन नहीं कर पाए, जहाँ से वो डैमेज होती है, नुकसान होता है, उसमें इंसेक्ट लगते हैं, पेस्ट लगते हैं, उनसे भी हमको बचाना है। और यहाँ यही नहीं, लास्ट तक हार्वेस्टिंग के बाद उसका रखरखाव क्या होगा, ये भी प्रोटेक्शन में आता है। और लेकिन मेन प्रोटेक्शन क्या है, घर में तो बचाना सभी लोग जानते हैं, वहाँ से घर तक आए तो। अब क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट के लिए क्या करना है उसके बारे में हम सोचते हैं। पहले आइए यहाँ क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट के लिए, अब अभी तक जो बताया उसमें जान लीजिए खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप में क्या डिफरेंसेज है, कब लगाए जाते हैं, कौन से इसके एग्जाम्पल हैं, ये आप जान गए। क्यों रिक्वायरमेंट हुई वो आपने जान लिया। अब इसी से रिलेटेड देखिए तुरंत अब एग्जाम क्वेश्चन आ गया, in text question, what do you get from cereals, pulses, fruit and vegetables.
अब इनसे क्या मिलता है वो आपको जानना है। जैसे सीरियल्स में आपने बता दिया, एग्जाम्पल राइस है, व्हीट है, मेज है, बार्ली है, तो इनके सोर्स अगर देखेंगे सबसे न्यूट्रिएंट से मिलते हैं, कार्बोहाइड्रेट है, मेनली सीरियल्स कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड करते हैं। ऐसे पल्सेज जो हैं ये प्रोटीन प्रोवाइड करती हैं। फ्रूट जो हैं इनसे हमें स्पेशली विटामिन्स मिलते हैं, मिनरल्स मिलते हैं। ऐसे वेजिटेबल्स में भी मिनरल्स हैं, विटामिन्स हैं, तो अलग-अलग फूड रिसोर्स से अलग-अलग चीज़ें मिलती हैं। अब आगे आते हैं डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशन। अलग-अलग क्रॉप के लिए अलग-अलग क्लाइमेटिक कंडीशन होती हैं, उसके अकॉर्डिंग ही हमको उसकी एग्रीकल्चरल फार्मिंग करते समय ध्यान देना है। अब वैरायटी का इम्प्रूवमेंट कैसे करेंगे? Crop variety that can give a good yield, varieties are strain or crop can be selected by breeding. Main चीज़ आपको ध्यान देना है, ये ब्रीडिंग पर ये ध्यान देना है। ब्रीडिंग क्या है अब इसकी हम बात करते हैं। क्रॉप वैरायटी में ब्रीडिंग का पर्पज ये है, जो सिमिलर टाइप की स्पेसीज होती हैं, दो वैरायटी से, जैसे गेहूँ मान लिया, धान ले लिया, तो दो अलग-अलग किस्में हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं, आर्टिफिशियल फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस करते हैं, उससे जो नेक्स्ट वैरायटी आती है उसकी क्वालिटी इम्प्रूव होती है। तो एक तो प्रयास ये कर सकते हैं वैरायटी सही लें, इसके बाद ये ध्यान देते हैं उसमें डिजीज़ होने के चांसेस कम हो। इसी तरीके से उस पर जो इरिगेशन करते हैं, सिंचाई करते हैं, फर्टिलाइज़र देते हैं, उनका उस पर पॉजिटिव रिस्पांस हो सके। तो दो वैरायटी की हेल्प से एक नई वैरायटी ऑब्टेन करने की प्रोसेस ही कहलाती है हाइब्रिडाइजेशन। तो हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू हम नई वैरायटी जो रिक्वायर्ड डिजायर्ड क्वालिटी होनी चाहिए उस तरह की क्रॉप को हम ऑब्टेन कर लेते हैं। इसी तरीके से वैरायटी को इम्प्रूव करने में ये लास्ट में यहाँ पर ध्यान दिलाना चाह रहे हैं, ये देखिए आ गया, some of the factors for which variety improvement is done. यहाँ से हेल्प ले सकते हैं, बातें हमारी कुछ याद रहे कुछ भूल जाएँगे, कहाँ पर हाईलाइट कर रहे हैं उसको ध्यान देना है। Some of the factors for which variety improvement is done are, क्या कर सकते हैं जिससे वैरायटी इंप्रूवमेंट हो, तो उसमें ये करना है हायर यील्ड, हाई यील्ड का to increase the productivity of the crop per acre, area वही है उसी में यील्ड अलग-अलग हो जाती है। इम्प्रूव्ड क्वालिटी जो सीड की होती है, concentration, crop product vary from crop to crop, making quality is improvement in wheat, protein quality. किसी भी यील्ड से हमें जो मिलता है, जैसे हमें पल्स हैं उनसे प्रोटीन मिलती है, तो क्या कुछ उसमें ऐसा चेंज हो सके कि उसकी प्रोटीन और क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव बढ़ जाए।
इसी तरीके से और भी जो चीज़ें हैं, biotic and abiotic resistance. Biotic और एबायोटिक रेजिस्टेंस का मतलब है कि क्रॉप पर जो एडवर्स इफेक्ट होते हैं, कुछ लिविंग बीइंग्स हैं उनसे कुछ हार्म होता है, और कुछ ऐसे एबायोटिक आंधी है, तूफान है, बरसात है, सूखा है, इसका जो होता है तो ऐसी वैरायटी हो जिस पर कंपैरेटिवली इसका इफेक्ट कम पड़े। जैसे कई वैरायटीज ऐसी होती हैं, अब उसमें थोड़ा सा हवा पानी की गड़बड़ी हो गई, कम ज़्यादा हो गया तो उसका एडवर्स इफेक्ट ज़्यादा पड़ता है, नुकसान ज़्यादा होता है। लेकिन कुछ वैरायटी ऐसी होती है उस पर इन एडवर्स सिचुएशन का इफेक्ट कम पड़ता है। इसी तरीके से change in maturity duration, the shorter the duration. अब जैसे जिस दिन क्रॉप की सोइंग करते हैं, सीड डाल दिया, अब उसकी तैयारी का जो पीरियड है अगर वो कम हो जाए तो ये भी एक वैरायटी की खासियत होती है, अच्छी वैरायटी मानी जाती है, तो कम ड्यूरेशन में वो तैयार हो जाए, यील्ड ज़्यादा हो, नुकसान कम हो एडवर्स कंडीशन से, और ड्यूरेशन भी कम होगा। तो ड्यूरेशन कम होगा तो उसमें कोई शार्ट टाइम वाइज दूसरी भी क्रॉप को हम ग्रो कर सकते हैं। Similarly wider adaptability, developing varieties of wider adaptability will help in the establishing the crop production under different environmental situation. कहने का मतलब यह है कि उसमें सहन करने की क्षमता, जो अलग-अलग सीजनल चेंज होते हैं मौसम में, उसका जो एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा, बुरा प्रभाव पड़ेगा, वो कम पड़े, जैसा कि पहले भी कह दिया। इसी तरीके से लास्ट में desirable agronomic characteristics, tallness and profuse branching are desirable character of fodder crops. जिस टाइप की क्रॉप है उसमें अलग-अलग टाइप की क्वालिटी रिक्वायर्ड होती है कि इसमें ये फीचर होना चाहिए। कभी-कभी प्लांट की हाइट ज़्यादा होने से फ़ायदा है, कभी-कभी हाइट से हमारा खास मतलब नहीं होता है, उसमें ब्रांचेज ज़्यादा निकले, तो जो डिजायर्ड करेक्टर है जैसा चाहते हैं, तो जो गुड वैरायटी होगी, अगर वैरायटी इंप्रूव करेंगे मिनट में, इन बातों का भी ध्यान रखेंगे। चलिए अब ये हो गया, तो वैरायटी हो गया। अब अगला पॉइंट है 15.1.2, इसकी बात करते हैं। ये यहाँ पर आया, ये अभी हमने बताया पहला क्या, वैरायटी इंप्रूवमेंट, और दूसरे नंबर पर है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट। अब प्रोडक्शन को कैसे मैनेजमेंट करना है, वैरायटी तो अच्छी हो गई, हमने कहा अच्छी वैरायटी है, लेकिन अच्छी जगह उसको नहीं किए, सही से केयर नहीं किए, तो उसकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी, यानी क्रॉप यील्ड घट जाएगी। तो इस प्रोडक्टिविटी को कैसे इन्हांस करें, क्रॉप यील्ड को कैसे बढ़ाएं, तो क्रॉप यील्ड को बढ़ाने के लिए कई स्टेप्स हैं, संभवतः नीचे ये बातें आ गई होंगी। चलिए ये देखिए, पहले शार्ट में देख लेते हैं। न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट का मतलब है कि जो उसमें न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं, अलग-अलग क्रॉप के लिए अलग-अलग होते हैं, उनकी सप्लाई, ऐसे फर्टिलाइज़र है या मेन्योर है। इसी तरीके से इरिगेशन है, अलग-अलग क्रॉप के लिए अलग-अलग टाइप के फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट होती है, अलग-अलग टाइप के सॉइल की रिक्वायरमेंट होती है, अलग-अलग सीजन है, यानी सही सीजन का सिलेक्शन करें, सही सॉइल का सिलेक्शन करें और सही न्यूट्रिएंट का मैनेजमेंट करेंगे तो ये क्रॉप यील्ड हमारी बढ़िया होगी, क्योंकि क्रॉप यील्ड के लिए ही हम ये सारे प्रयास कर रहे हैं। चलिए, तो इन्होंने जो दे रखा है उसकी बात करते हैं। Different information sort in the money and the financial condition. अगर ये सब सारे मैनेजमेंट सही होंगे तो हमारी low cost high production, cost कम हो, ये जो मैनेजमेंट की बात की जा रही है इस बात को ध्यान में रखकर low cost production and high cost production, यानी मिनिमम इनपुट मैक्सिमम आउटपुट, इसी के लिए हम प्रोडक्शन मैनेजमेंट करते हैं कि जो वहाँ से प्रोडक्टिविटी आएगी वो कैसे हम कंट्रोल करते हैं। तो उसके लिए क्या है, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट का मतलब ये देखिए, अलग-अलग क्रॉप के लिए अलग-अलग न्यूट्रिएंट्स रिक्वायर्ड होते हैं। ये जो न्यूट्रिएंट्स रिक्वायर्ड होते हैं, कुछ ये जनरली एयर से कुछ मिलते हैं, वाटर से मिलते हैं, सॉइल से मिलते हैं। प्लांट के जो न्यूट्रिएंट्स रिक्वायर्ड हैं, जैसे हमको जो ज़रूरी होता है हम खाना खाते हैं, अलग-अलग टाइप के आइटम, फ्रूट खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, सीरियल्स खाते हैं, वहाँ से मिलता है। ऐसे प्लांट को जो चीज़ें मिलती हैं एयर से मिलती हैं, वाटर से मिलती हैं। इसी तरीके से ये देखिए एक सूची भी आपकी दी गई थी यहाँ, अच्छा चलिए कोई बात नहीं। तो इस तरीके से क्रॉप प्रोडक्शन को मैनेज कर, करने के लिए जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, हमको तो फूड से मिलता है, लेकिन यहाँ पर कैसे मिलेगा? देयर आर सेवरल न्यूट्रिएंट्स, यहाँ से ध्यान देना है, several nutrients which are essential for plant. Air supplies carbon, air से कार्बन मिल जाता है, ऑक्सीजन मिल जाता है, हाइड्रोजन मिल जाता है। इसी तरीके से ये कार्बन और ऑक्सीजन तो मिल गया, hydrogen comes from water and soil supplies other nutrients. ये अलग-अलग टाइप के जो न्यूट्रिएंट्स हैं सॉइल से मिल रहे हैं, वाटर से मिल रहे हैं और एयर से मिल रहे हैं। जैसे यहाँ पर देखिए एक टेबल दी गई है 15.1, nutrient supplied by air, water and soil. Air से कार्बन ऑक्सीजन, वाटर से हाइड्रोजन ऑक्सीजन, यहाँ पर देखें एयर से ये मिलेगा, वाटर से मिल रहा है, सॉइल से ये मिलेंगे। कार्बन ऑक्सीजन एयर से, हाइड्रोजन ऑक्सीजन वाटर से और सॉइल से जो मिलते हैं जितने न्यूट्रिएंट्स हैं डिफरेंट टाइप के न्यूट्रिएंट्स हैं। और ये जो डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी किस क्वांटिटी में रिक्वायरमेंट होती है, इसके बेस पर दो मेजर कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है। ये दो मेजर कैटेगरी क्या हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स एंड माइक्रोन्यूट्रिएंट्स।
Those nutrients which are required in large quantity for the plant are called macronutrients, whereas those nutrients which are required in their minimum quantity या ट्रेस क्वांटिटी, जो कम मात्रा में ज़रूरी होते हैं प्लांट्स के लिए, उन्हें कहते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। तो ये प्लांट्स के लिए जो रिक्वायर्ड माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, कभी-कभी पूछा गया है इनके एग्जाम्पल क्या हैं, तो यहाँ देख सकते हैं माइक्रो और माइक्रो के कुछ नाम भी आपको जानते रहने हैं। जैसे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur. इसी तरीके से अगर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात करेंगे तो ये हो गया यहाँ पर iron, manganese, boron, zinc, copper, molybdenum, chloride. ये अलग-अलग क्वांटिटी में रिक्वायर, रिक्वायरमेंट के बेस पर न्यूट्रिएंट्स को इन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। अब ये मिलेंगे कैसे? इनके मिलने के दो रास्ते हैं। एक रास्ता तो ये है भाई एयर से, वाटर से, सॉइल से तो मिल ही रहा है, लेकिन जो रिक्वायर्ड क्वांटिटी है ज़रूरी नहीं मिल जाए और जनरली नहीं मिल पाती है, उसके लिए अलग-अलग क्रॉप को अलग-अलग जिस न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है उसको हम सप्लाई करने के लिए दो तरीका यहाँ पर आपको जानना है। एक तो है फर्टिलाइज़र, न्यूट्रिएंट सप्लाई कैसे करेंगे? थ्रू फर्टिलाइज़र। और एक चीज़ और पहले आप सुन चुके हैं, कहाँ पर गया ये, चलिए अंदर बात होगी, मेन्योर। तो दो साधन है आपके पास, एक तो न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करेंगे किससे, ये दो साधन हैं, एक ये हो गया फर्टिलाइजर और दूसरा manure. Manure and fertilizers are two major source through which we can provide the required nutrients to our crops. Crop को हमें जो न्यूट्रिएंट्स देना है उसके लिए फर्टिलाइजर देंगे या फिर मेन्योर देते हैं। न्यूट्रिएंट सप्लाई वाले इन दोनों सोर्स के बारे में भी आपने पहले से जाना है, एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं कि ये हैं क्या। तो उसके लिए आप ये जानते हैं फर्टिलाइजर्स मेनली केमिकल्स होते हैं, those chemicals which are rich in any particular type of nutrients are more than one nutrients. जैसे नाइट्रोजन के लिए यूरिया दे देते हैं, ऐसे मार्केट में फास्फेट आता है, सुपर फास्फेट के नाम से फास्फोरस देने के लिए होता है, या वैसे एन पी के आता है, नाइट्रोजन मिक्स फॉर्म में भी आता है, नाइट्रोजन आता है, वो पोटेशियम आता है, फास्फोरस आता है, इनका कंबाइंड कॉम्बिनेशन भी आता है। तो फर्टिलाइजर्स थ्रू केमिकल देंगे, जो मार्केट में आप सुनते हैं अपने यहाँ डाई है, पोटास है, यूरिया है, तो ऐसे केमिकल्स जो सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा देते हैं by providing the particular type और टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स, उनको हम कह देते हैं फर्टिलाइजर। जबकि मेन्योर की अगर बात करें तो मेन्योर ऐसे हैं जो डायरेक्ट केमिकल के फॉर्म में न दे करके हम इसे जो एनिमल या प्लांट्स के वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, सूखी पत्तियाँ हैं, सड़ती गलती जो चीज़ें होती हैं, जानते हैं लिविंग बीइंग की बॉडी ऑर्गेनिक मटेरियल से बनी होती है और हर लिविंग बीइंग को ऑर्गेनिक मटेरियल्स की रिक्वायरमेंट होती है। प्लांट जनरली इसको बनाते हैं, लेकिन उसके लिए रॉ मटेरियल जिनसे ऑर्गेनिक मटेरियल मिलते हो वो पहले मिलने चाहिए। तो जो ये सड़ती गलती चीज़ें हैं वो मैन्योर के फार्म से उनको मिल जाती हैं, जैसे आम भाषा में कहते हैं खाद, सुल्तानपुर वाले खाद कहते हैं। तो ये मैन्योर को तैयार करने के लिए तरीका दिया गया। एक तो फैक्ट्रियों में बनते हैं फर्टिलाइज़र और ये घर में ही बना लिया जाता है। घर पर चाहे वो काऊ डंग है या और भी जो कूड़ा कचरा निकलता है वहाँ पर रख करके जो डिग्रेडेबल हो। डिग्रेडेबल का मतलब ये होता है जो माइक्रोब्स होते हैं वो धीरे धीरे उसको जो केमिकल्स होते हैं उनको इस फार्म में कन्वर्ट कर देते हैं, जिससे वो प्लांट न्यूट्रिएंट्स के रूप में कन्वर्ट हो जाए, प्लांट्स उसको इजीली एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो एक क्वेश्चन यहाँ पर ये आ गया कि मैन्योर और फर्टिलाइज़र में डिफरेंस क्या है, इसके अपने अलग से हानि लाभ क्या हैं। तो बात ये आती है, पहले तो हमने बता दिया कि मैन्योर क्या है, ये मेन ऑर्गेनिक सब्सटेंसेज हैं obtained by the decomposition of plant and animal waste, whereas fertilizers are artificial inorganic salts. तो मैन्योर में ऑर्गेनिक सब्सटेंसेज होते हैं और जो तरीका आपने जाना है इसी तरीके से आर्टिफिशियल जो है फर्टिलाइजर आर्टिफिशियल है और इनऑर्गेनिक फॉर्म में होता है। दूसरी बात ये होती है कि जैसे हमें सॉइल में पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट है तो मैन्योर में डिफरेंट टाइप के हैं लेकिन शॉर्ट क्वांटिटी में होते हैं, और फर्टिलाइजर में कोई पर्टिकुलर टाइप के जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी क्वांटिटी ज़्यादा होती है। मैन्योर से ज़्यादा सप्लाई हम नहीं दे पाते हैं और ये बल्कि भी हो जाता है। फर्टिलाइज़र में रहता है कि कम क्वांटिटी में देते हैं, लेकिन एक ड्राबैक ये है कि अगर हमें रिक्वायरमेंट कम की है, ज़्यादा ना हो, या जो मिक्स टाइप का लेते हैं हमको जानना पड़ेगा, क्योंकि ये ज़्यादा क्वांटिटी कंसनट्रेटेड होने की वजह से इसका हार्म भी ज़्यादा हो सकता है। और वैसे एक नुकसान तो आज की डेट में चल ही रहा है कि केमिकल्स जो है हमारी बॉडी में थ्रू फूड पहुंच रहे हैं। अब जब मैन्योर की बात आती है, इसको तैयार करने का एक तरीका है जिसको हम कहते हैं कंपोस्टिंग। गड्ढा बना करके उनमें जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेज होते हैं उनको ले जाके डाल देते हैं, काऊ डंग है या डिफरेंट टाइप के डंग्स हैं उनको डाल देते हैं, बाद में ये कर लेते हैं। एक बात और आती है ग्रीन मैन्योर। ग्रीन मैन्योर का मतलब होता है पर्टिकुलर टाइप के प्लांट्स होते हैं, उनको खाली समय में, जिस समय उसमें एग्रीकल्चरल फार्मिंग नहीं हो रही है फील्ड में, उनको उगने देते हैं या कुछ इस पर्टिकुलर टाइप के प्लांट को उगाते हैं और उनकी मैच्योरिटी से पहले फिर उसकी प्लाउइंग कर देते हैं, जुताई कर देते हैं, तो उससे बहुत से न्यूट्रिएंट जो उनमें रहते हैं, स्पेशली नाइट्रोजन की क्वांटिटी जो होती है वो बढ़ जाती है। तो चूंकि वो ग्रीन प्लांट था इसीलिए इसे कह देते हैं ग्रीन मैन्योर। इसी तरीके से मैन्योर तैयार करने का एक तो आपने जाना ही, उसको गड्ढा खोद के उसका कंपोस्टिंग कहलाता है, और कभी-कभी एक और वर्ड उसके लिए यूज कर लेते हैं बर्मी कंपोस्टिंग। बर्मी कंपोस्टिंग, बर्म का मतलब ये एनिमल्स के लिए यूज किया जाता है, तो जैसे अर्थवार्म है तो इसको वहाँ पर डाल देते थे, ईजिली उसको ब्रेक डाउन करते रहते हैं, जो ऑर्गेनिक मटेरियल्स हैं उसको तोड़ के छोटा-छोटा कर देते हैं। तो अभी हमने जो बताया कि फर्टिलाइज़र और मैन्योर में क्या डिफरेंस है, क्या अच्छाई है, क्या बुराई है, इनके अपने फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या हैं। अब आइए थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर ये क्वेश्चंस की बात करते हैं। इन टेक्स्ट क्वेश्चन जो अगला आ गया, compare the use of manure and fertilizer in maintaining soil fertility. तो अब ये क्या कंपैरिजन होगा, जिस पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होगी केवल उसी को हम देंगे फर्टिलाइजर के जरिए, मैन्योर के जरिए कई टाइप के पहुंच जाते हैं। मैन्योर में अगर थोड़ा सा ज़्यादा भी हो जाता है उससे नुकसान नहीं है, फर्टिलाइज़र में अगर जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं है कंबाइंड हम लेते हैं उससे नुकसान हो सकता है। और वैसे भी ये केमिकल्स की क्वांटिटी ज़्यादा होना अल्टीमेट जो उससे फूड मिलता है उसके लिए भी हार्मफुल होता है। आगे चल के बात आएगी, आज ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात हो रही है। चलिए लगे हाथ यही ये चीज़ आ भी गई, यहाँ पर ध्यान दें। ये organic farming is farming system with minimal or no use of chemical and fertilizer like herbicides, pesticide etcetera. आज की डेट में सब जानते हैं कि खाना खा रहे हैं, कहते हैं हम केमिकल खा रहे हैं। केमिकल क्यों खा रहे हैं? ये जो क्रॉप को प्रोटेक्ट करने के लिए, इंसेक्ट को मारने के लिए, पेस्ट को मारने के लिए हम केमिकल्स यूज करते हैं, ये केमिकल्स कहीं ना कहीं फूड चेन के जरिए हमारी बॉडी में पहुंचते हैं। और शायद जब फूड प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, रिसोर्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए चर्चा आई, तो कभी-कभी ये ज़रूरत आज नहीं बहुत पहले भी समझी गई थी। इस रिक्वायरमेंट को जब फील की गई, जैसे जानते हैं वो जो फाइव ईयर प्लान्स होते रहे, षष्ठी में पढ़े होंगे, पंचवर्षीय योजनाएं क्या क्या किया जाए, तो ग्रीन रिवोल्यूशन आया जो क्रॉप यील्ड को बहुत बढ़ा दिया। ऐसे वाइट रिवोल्यूशन आया, मिल्क की क्वांटिटी को बढ़ाने पर उस पर जोर दिया गया और सही चीज़ें बढ़ी भी। लेकिन शायद उस समय नहीं ध्यान दिया गया कि ये जो क्राइटेरिया एडाप्ट किया जा रहा है इससे क्रॉप यील्ड बढ़ तो रही है, लेकिन इसका ड्राबैक क्या होगा। तो बाद में पता चला नहीं, ये केमिकल्स जो आ जा रहे हैं कई तरीके से डिफरेंट टाइप की डिजीज हो रही हैं और ह्यूमन हेल्थ को एडवर्सली अफेक्ट कर रहा है। तो पता लगा कि ऐसा अगर कुछ सिस्टम आए, युक्ति बन जाए कि जिसके ज़रिए ये हो सके कि कम से कम केमिकल यूज करें या ना ही यूज करें, ऑर्गेनिक सोर्स पर डिपेंड रह जाए, मैन्योर यूज कर लें, बर्मी कंपोस्ट यूज कर लें, ग्रीन मैन्योर यूज करें, तो वही तरीका कहलाता ऑर्गेनिक फार्मिंग। इसलिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या है, तो organic farming is a farming system with minimal or no use of chemical or fertilizer.
केमिकल और फर्टिलाइज़र का यूज हम ना करें। केमिकल का मतलब क्या है? फर्टिलाइज़र भी एक टाइप के केमिकल हैं। दो बार क्यों कहा गया है? क्योंकि फर्टिलाइज़र न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं, जबकि हर्बिसाइड्स जो उसमें अनवांटेड वीड्स होती हैं, हर्ब्स होती हैं, उनको नष्ट करने के लिए, पेस्टिसाइड जो हार्म पहुंचाने वाले जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको मारने के लिए पेस्ट होते हैं, उनके लिए ये सिस्टम अडाप्ट करते हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं। ये तो तरीका आपने जान लिया। अब अगला पॉइंट यहाँ पर आता है, फर्टिलाइज़र तो हो गया, मैन्योरिंग हो गई। अब ये इस पॉइंट पर आते हैं, इरिगेशन। इरिगेशन का मतलब अलग-अलग प्लांट के लिए अलग-अलग क्वांटिटी में और उसकी टाइमिंग होती है कि वाटर प्रोवाइड करना। जल ही जीवन है कहते हैं, तो प्लांट के लिए भी, क्रॉप के लिए भी वाटर रिक्वायर्ड है। तो वाटर की supply as per requirement time to time, जिसकी जैसी रिक्वायरमेंट है, सिंचाई की व्यवस्था करना वो इरिगेशन है। इरिगेशन का मतलब सिंचाई। अब बात यह है कि शुरू में हमने कह दिया कि मिनिमम इनपुट मैक्सिमम आउटपुट लेना है, तो उसके लिए आज की डेट में कुछ ट्रेडिशनल साधन हैं जिससे हम ये काम करते हैं, और कुछ मॉडर्न आ गए हैं साइंटिफिक, जिससे पानी कम भी लगे और सिंचाई का काम हो जाए। तो उन सिंचाई के साधनों की अगर बात करें, इरिगेशन के लिए ये वाटर हमें कैसे मिलेगा, तो ये देखिए वो बातें यहाँ पर दी गई हैं, इसी की हमें चर्चा करनी है। वेल्स, ठीक भैया, चलिए यहाँ लाइनिंग ज़्यादा हो गई है, थोड़ा सा कंट्रोल करते हैं। ये, ये, ये पॉइंट्स पर ध्यान देंगे यहाँ पर देखते हुए। चलिए यहाँ पर पहले आते हैं वेल्स, कुएं खोद जाते हैं जहाँ पर देर पानी रहता है, वहाँ से उसको किसी तरीके से अपलिफ्ट करते हैं, कई शुरू के माध्यम जैसे राहत कहा करते थे, या एक ट्यूब वेल्स है उसमें मशीन लगा करके पानी को नीचे से और डेप्थ से निकालते हैं, और कुएँ में इजली थोड़ा सा जो पानी आता है उसको लेते हैं। कैनाल्स हैं, नहर है साधन, इसी तरीके से रिवर लिफ्ट है, नदियों से पानी को खींचना पंपिंग सेट वगैरह के जरिए सिंचाई में यूज करते हैं। तो ये सब तरीका है। अब आज की डेट में तो स्प्रिंकलर मेथड आ गया है, उसकी चर्चा डिटेल नहीं की गई है तो इसलिए उस पर हम भी नहीं फोकस करते हैं, आगे चलते हैं। या डैम में जो पानी होता है, नहर में टाइम टाइम छोड़ा जाता है, वह जो वाटर हार्वेस्टिंग करते हैं रेन को। अब आते हैं एक और तरीका है क्रॉपिंग पैटर्न। क्रॉपिंग पैटर्न की अगर बात करें तो यहाँ पर different ways of growing crops can be use to give maximum benefit. Maximum benefit के लिए ये भी कर सकते हैं, कैसे ये क्रॉप का तरीका, उसको ग्रोइंग का तरीका क्रॉपिंग पैटर्न कहलाता है। जब क्रॉपिंग पैटर्न की बात करते हैं तो उसमें मेन आता है जैसे मिक्स क्रॉपिंग है, या एक साथ कई, एक से ज़्यादा सीड को मिला करके कुछ कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिए गए हैं। अगर ध्यान दें कि different ways growing crop can be use to give maximum benefit. ये देखिए मिक्सिंग का कुछ एग्जाम्पल है, पूछा जाता है इसके साथ क्या करें। मिक्स्ड क्रॉपिंग में का कोई एग्जाम्पल दीजिए जिन दो क्रॉप्स को एक साथ हम ग्रोन कर सकते हैं। तो crop simultaneously on the same piece of land for एक ही ज़मीन, एक ही जगह पर एक से अधिक सीड को, एक से अधिक क्रॉप को ग्रो करने का तरीका ही ये मिक्स्ड क्रॉपिंग कहलाता है। जैसे व्हीट के साथ ग्राम है, गेहूं के साथ चना भी उगा लेते हैं, और व्हीट प्लस मस्टर्ड, उसके साथ देखे होंगे अक्सर सरसों की भी खेती कर ली जाती है, या ग्राउंड नट और सनफ्लावर। इसमें कोई भी कॉम्बिनेशन दिमाग में एक से ज़्यादा हो सके तो अच्छी बात है, नहीं तो ये तरीका दिमाग में बना लेंगे। एक दूसरी चीज़ है इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग ये यहाँ पर ध्यान दें। Intercropping is growing two more crops simultaneously on the same field in a definite pattern. A few rows of one crop alternate with the few rows of second crop. For example, soybean and maize. थोड़ा सा देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है। मिक्स क्रॉपिंग में क्या करते थे कि हम मिला करके जैसे गेहूं के साथ मस्टर्ड को, गेहूं और सरसों को बोना है तो दोनों को सीड को एक में मिला लिया, या एक में नहीं मिलाया, गेहूं की बुआई के बाद सरसों को भी मिक्स कर दिया और रैंडमली गेहूं के साथ उग रहा है, कोई अलग से नहीं। इंटरक्रॉपिंग में क्या होता है, अलग अलग रो कर लेते हैं। डिफरेंस पूछा जाता है, अलग अलग रो कर लेने से क्या होता है, जैसे पता लगा कि हम जा रहे हैं अपनी एक क्रॉप को अलग करना है, सरसों पहले पक गई, सरसों निकालने के लिए गेहूं को खेत को बर्बाद कर रहे हैं, पूरे में टाल रहे हैं। अगर वो इंटरक्रॉपिंग करते तो उसकी सरसों की अलग लाइनिंग हो जाती और हम पूरे एरिया में न टहल करके उसको इजीली निकाल लेते। तो एक इंटरवल दे करके अलग रो तैयार कर लेना, वो इंटरक्रॉपिंग कहलाता है। मिक्स क्रॉपिंग में दोनों को एक साथ मिला करके रैंडमली सब एक साथ हो रहे हैं। एक तरीका तो आपका ये हो गया। क्रॉपिंग पैटर्न, क्रॉपिंग पैटर्न में क्या बताए, क्या क्या जाने, मिक्स क्रॉपिंग और इंटरक्रॉपिंग, ये नहीं भूलना है। इसी तरीके से आइए एक बात और यहाँ पर दें, जनरली इंसेक्ट एंड पेस्ट, यहाँ पर ध्यान देना चाह रहे हैं। Insect and pest attack the plants in three ways. They cut the root, stem and leaf. They suck the cell sap from various parts of the plant. ये प्लांट्स को नुकसान पहुंचाते हैं, उसके पार्ट्स को खाते हैं, चाहे रूट को, चाहे स्टेम को, चाहे लीफ को। डिफरेंट टाइप के डिजीज करने वाले माइक्रोब्स भी होते हैं, जैसे जिनको हम पैथोजेंस कहते हैं। Disease causing microbes are called pathogens, bacteria, fungi, viruses, ये भी नुकसान करते हैं। तो इसी तरीके से जो अनवांटेड प्लांट्स वहाँ उग जाते हैं, इनको हम बीड्स कहते हैं। तो बीड्स से, इंसेक्ट से, पेट्स से, इनसे भी प्रोटेक्शन करने के लिए क्या उपाय किए जाएं, उस पर भी हमें ध्यान देना है। तो उसके लिए इंसेक्टिसाइड्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, अलग-अलग टाइप के केमिकल्स। कहने का मतलब ये कैसे हम ये सुधारें। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट, अब ये तो हो गया। प्रोडक्शन को कैसे बढ़ाया जाए, वेराइटी को देख लिया गया कैसे सुधरेगी, कैसे ब्रीडिंग के जरिए, हाइब्रिडेशन के जरिए। प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए आपने मैन्योर जाना, फर्टिलाइजर जाना, अब हो गया, इरिगेशन सही किया। अब इसके बाद प्रोटेक्शन, बचाव कैसे करना है, जो भी बताए इंसेक्ट्स हैं, पेस्ट हैं, अनवांटेड प्लांट्स या वीड्स हैं, तो उससे बचाने के लिए जो कुछ हम एफर्ट करते हैं वो इस, इस कैटेगरी में आता है क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट में। अब क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट में अलग-अलग चीज़ें हैं। चलिए एक ध्यान नहीं दिया, हम सोचते साथ बताते चलेंगे, कुछ क्वेश्चन छूटते जा रहे हैं। Which of the following conditions will give the most benefit why. चलिए कभी क्वेश्चन बात कर लेंगे, हमें इतना लगता है पहुंच नहीं पाएंगे नहीं तो लास्ट तक। यहाँ आते हैं, ये इंपॉर्टेंट एक टेबल है, nutritional value of animal products. जो एनिमल से हम फूड पाते हैं, अलग-अलग टाइप के फूड प्रोडक्ट्स हैं, मिल्क है, एग है, मीट है, फिश है, उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या है। हमने कहा फूड क्यों लेते हैं, to obtain the required nutrients. Body को न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, उसी न्यूट्रिएंट्स के लिए हम ऐसे करते हैं। तो न्यूट्रिएंट्स की क्वांटिटी का रेशियो क्या है, क्योंकि कभी बताया जाता है बैलेंस डाइट की बात आती है। बैलेंस डाइट का मतलब वो डाइट जिससे सभी न्यूट्रिएंट्स मिल सकें और अप्रोप्रिएट क्वांटिटी में। That diet which provides all the required nutrients in their appropriate quantity, that is called balance diet. तो उसके लिए हमको ये भी जानना पड़ता है किस न्यूट्रिएंट्स को पाने के लिए किस टाइप का फूड लेना चाहिए। तो अभी वहाँ पर हमने बता दिया स्पेशली सीरियल्स किसके लिए हैं, पल्सेस किसके लिए हैं, आयल्स कहाँ से मिलता है। तो ऐसे जो एनिमल सोर्स हैं उसमें क्या आता है, ऐसे मिल्क है तो इसमें दिया गया है, ये कंटेंट अप्रॉक्सीमेट जानते रहना है और याद ना हो तो रेशियो कम से कम पता रहे, ज़्यादा है। मिल्क है तो इसमें परसेंटेज में दिया गया है, देखिए यहाँ पर ऑलरेडी परसेंट ये है एनिमल प्रोडक्ट्स हैं, जो एनिमल से मिलने वाले फूड प्रोडक्ट्स हैं उनकी परसेंटेज क्वांटिटी क्या है। मिल्क क्या है 3.60, इसमें फैट है और 4% प्रोटीन है, 4.5% शुगर है, 0.7 ये मिनरल्स की क्वांटिटी है। इसी तरीके से वाटर 87.2 है। विटामिन्स की बात करें तो बी वन है, बी टू है, बी ट्वेल्व है, डी है। अब इसकी चर्चा हम पूरा नहीं करेंगे, इसको आप देख लेंगे। और यहाँ पर देखें शुगर की क्वांटिटी नील जो दिखाई गई, ये स्टार जो इसमें बनाए गए हैं, तो इसका मतलब इसकी क्वांटिटी इसमें नहीं है, ये शो किया गया। तो ये डाटा आप देख लेंगे, इसमें हमें समय नहीं बिताना है। चलिए आगे चलते हैं। स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स, हार्वेस्टिंग हो गई, उसको लेके चले आए तो रख रखाव सही नहीं होगा, वैरायटी आपने सही सेलेक्ट कर लिया, प्रोडक्शन आपने बढ़ा लिया और फील्ड में प्रोटेक्शन बढ़ा लिया और हार्वेस्टिंग हो गई, अब यील्ड हमको मिल गई। लेकिन स्टोरेज पर ध्यान दिया जाए तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि कैसे स्टोरेज किया जाए कि मिनिमम लॉस हो, नहीं तो घर में आने के बाद भी हो सकता है कि क्रॉप आपकी गड़बड़ हो जाए। तो स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स कैसे किया जाए, तो इसके लिए agriculture product can be very high Factor responsible for such a losses abiotic and उसमें क्या है, बायोटिक फैक्टर्स, एबायोटिक फैक्टर्स कुछ हैं, जबकि ज़्यादातर तो बायोटिक है। बायोटिक का मतलब जो लिविंग बीइंग के जरिए हार्म होगा उससे क्या प्रोटेक्शन करना है, और एबायोटिक का मतलब जो नॉन लिविंग है वो भीग न जाए, तूफान से बच जाए, पानी न बढ़ाए, ऐसी जगह रख दे जहाँ गड़बड़े हो जाए, वहाँ की जो रख रखाव के लिए, बचाव के लिए जो कंडीशन है वो सही होना चाहिए। तो इंसेक्ट हैं, रोडेंट्स हैं, फंजाई हैं, माइट्स हैं, बैक्टीरिया हैं, इनसे बचाने के लिए क्या किया जाए। तो स्टोरेज के समय भी इन बातों को अगर ध्यान में नहीं रखा जाएगा तो जो हार्वेस्टेड क्रॉप है, जो क्रॉप यील्ड है, उसको भी प्रॉपरली हम रख नहीं पाएंगे। अब आइए हम बात करते हैं इसकी अगला, एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री का मतलब यह है जो साइंटिफिक मैनेजमेंट ऑफ एनिमल्स, ऐसे एनिमल्स का रख रखाव करना साइंटिफिक तरीके से, उसको कैसे मैनेज करें जिससे, यहाँ भी बात वही है, मिनिमम इनपुट मैक्सिमम आउटपुट। अगर हमें जो भी एनिमल्स का रख रखाव करना है जिससे हमें फूड मिलेगा, तो उसकी केयरिंग, प्रोडक्शन लेने का जो तरीका है, टाइम टू टाइम कभी-कभी होता है कि भाई मेडिकेशन की ज़रूरत होती है, तो वो कैसे कर सके, इसकी स्टडी हम एनिमल हस्बेंड्री में करते हैं। यानी animal husbandry tells us about the management of animal livestock which are beneficial specially regarding the resource of food. Food resource के फार्म में जो है, तो फूड जहाँ से भी पाते हैं एनिमल से, उसके लिए क्या ध्यान देंगे, ये यहाँ पर अब ध्यान देना है। ये various aspects such as feeding, उनकी खुराक क्या होगी, खिलाना कैसे है, ब्रीडिंग, ब्रीडिंग का मतलब उसकी जो वैरायटी आएगी आगे वो अच्छी होनी चाहिए। इसी तरीके से जो एनिमल्स हैं, चाहे वो किसी टाइप का कैटल हो, गोट है, सीप है, या पोल्ट्री फार्मिंग है, फिश फार्मिंग है, भाई फिश से, या मिल्क जो प्रोवाइडिंग है, मीट और मिल्क, एग, यही मेन इससे सोर्स है। मिल्क पाएंगे, मीट पाएंगे, एग पाएंगे। तो इस तरीके से उनके लिए डाइट सबके लिए अलग-अलग, साइंटिफिकली अगर देखेंगे तो अलग-अलग डाइट होती है। एग लेइंग के लिए अलग टाइप की डाइट है, मीट की क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए अलग टाइप की डाइट होती है, कुछ रेशियो चेंज करना पड़ता है, तो साइंटिफिकली उसको जानना पड़ता है। चलिए कैटल फार्मिंग की बात है भाई, आगे कैटल फार्मिंग में कोई खास नहीं है। चलिए अब आगे आते हैं, हम्म, क्या यहाँ पर है डेयरी मिल्क। चलिए should the shelter shopping, food requirement of dairy animals are two type, two type के हैं। कौन?
ये यहाँ पर आ जाए ध्यान। The food requirement of dairy animals are two types, जिनसे हमें मिल्क मिलता है वो दो कैटेगरी में इनको हम डिवाइड कर सकते हैं। Maintenance requirement which is food required to support the animals to live a healthy life and milk producing requirement which is the type of food required during the lactation period animals includes. अब उनको किस टाइप का फूड दें इससे उनके मिल्क की क्वांटिटी बढ़ सके और साथ-साथ उसकी जो क्वालिटी होती है वो भी सही रहे। आज की डेट में मिल्क प्रोड्यूस करने के लिए ऐसे ऐसे डिवाइस अडाप्ट किए जा रहे हैं, मिल्क तो मिल जा रहा है लेकिन उसका जो हेल्थ के लिए बेनिफिट है वो घट जा रहा है। चलिए इसी तरीके से अब दूसरा सोर्स क्या हुआ गया, फिश के लिए क्या ध्यान देना है, सब में पढ़ेंगे तो अंदर पाएंगे कि कौन सी वैरायटी होती है, किसकी यील्ड ज़्यादा होती है। इसी तरीके से मिल्क प्रोवाइड करने के लिए गाय की, भैंस की, बकरी की जो वैरायटी है उस पर भी ध्यान देना है। पोल्ट्री फार्मिंग का मतलब बर्ड से कहीं पर अगर बेनिफिट मिलती है तो वो किस टाइप की होनी चाहिए। तो इस तरीके से अगर इसमें आएंगे पोल्ट्री फार्मिंग पर कुछ बातों पर ध्यान देना है। Is undertaken raise domestic for the egg production and chicken meats. जैसे आपने देख लिया बर्ड्स का जो फार्मिंग होती है उसी को हम पोल्ट्री फार्मिंग का दे रहे हैं। ज़्यादातर पोल्ट्री फार्मिंग का मतलब लोग मुर्गी पालन से ही ले लेते हैं क्योंकि कॉमन बर्ड वही है, जबकि केवल मुर्गी से नहीं मतलब है, वो बर्ड से रिलेटेड है और कॉमन बर्ड यही है, तो इसलिए एक मीनिंग बन गई है पोल्ट्री फार्मिंग माने मुर्गी पालन कह देते हैं लोग। तो इसके लिए ध्यान क्या देना, दो चीज़ें, दो टाइप के फूड इससे मिलते हैं। एक तो इससे हमें मिलना है एग, एक रिसोर्स क्या हो गया, एग मिलता है, और दूसरा मीट के फार्म में भी यूज करते हैं, egg production and chicken for meat, तो दो चीज़ें मिलती हैं। तो अब इनके लिए भी अलग-अलग टाइप की कैटेगरी एक नाम यूज किया गया, ध्यान देंगे। Improved poultry breeds developed and farm to produce layers for egg and broilers for meat. तो दो टाइप की वैरायटी होगी, हमको उस पर ध्यान देना। हमारा मेन फोकस किस पर है, एग के लिए या मीट के लिए। तो जो ये वैरायटीज हैं, पूछा गया वर्ड, ध्यान दीजिएगा, इसको लिए ध्यान देना, produce layers are for egg and broiler for meat. तो जिनसे हम मीट पाते हैं उन्हें ब्रॉयलर कहते हैं और जिनसे एग मिलता है उन्हें हम लेयर्स कहते हैं। तो इन दोनों के लिए जो फूड होता है वो अलग-अलग टाइप का है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें वैरायटी का सिलेक्शन करना है। अब जैसे यहाँ पर देखिए, ये dwarf broiler parent for commercial chick summer adaptation, ये इसकी क्या क्वालिटी होनी चाहिए इस बात को इसमें बताया गया है। इसी तरीके से एग एंड ब्रॉयलर प्रोडक्शन के लिए जिन बातों पर ध्यान देना है, उनके डाइट में क्या चीज़ें होंगी यहाँ पर देख लेंगे। इसी तरीके से फिश प्रोडक्शन पर क्या बात ध्यान देनी है, यहाँ पर आते हैं फ़िश प्रोडक्शन के लिए प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए। आज की डेट में सरकार इसको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड भी करा रही है कि फ़िश प्रोडक्शन के लिए किन बातों पर, यानी फिशरी या कह लीजिए मत्स्य पालन, मछली पालन के लिए किन बातों पर ध्यान देना है, कौन सी वैरायटीज़ हैं, तो वो चीज़ें जो हैं फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग मिल रही है, उस पर भी ध्यान देने की चीज़ें हैं। अब मेरीन फिशेज हैं जो समुद्र में पाई जाती हैं। चलिए यहाँ कई फ़िश का एग्जाम्पल दिया गया है, तो आप इसमें से कुछ नाम जान जाएंगे। यहाँ से मछलियों कुछ नाम जान जाएंगे, कुछ वैरायटी जानेंगे जो साधारण तालाब में क्रॉप की हैं, वही उन्हीं में हम जा करके ये काम जिसका भी पालन करेंगे जो तालाब में हो सके। मेरीन वाली वैरायटी को तो वैसे भी इंपोर्ट करते हैं, कहीं से मंगाया जाता है, तो यहाँ पर जिसको करना है तो कुछ मछलियों का नाम जो खाने वाले हैं जानते हैं। चूँकि आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं तो ये भी कुछ आपको जानते रहना। जैसे यहाँ पर नाम दिया गया है, ये कतला है, ये सरफेस फीडर है, रोहू है, free in the middle zone of the pond. तो उसका नेचर ये जानना पड़ेगा। कुछ फिशेज ऐसी होती हैं जो नीचे से नीचे से अपना फूड लेती हैं, जो सरफेस वाले फूड को लेती हैं, कुछ मिडिल जोन से लेती हैं। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हमें ये नेचर नहीं पता होगा तो उसके न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई भी हम प्रॉपर नहीं, किसकी कौन सी रिक्वायरमेंट है, किस टाइप की है। तो अगर मान लीजिए हमें एक मछली का पालन करना है, या अभी एक बात शायद छूट गई, देखिए जल्दीबाजी में किताब की आदत भी नहीं है, किताब से बताया जाए इसलिए छूट जाता है। क्रॉप रोटेशन भी एक, जैसे क्रॉप पैटर्न की बात कर रहे थे, फिर से जान लीजिए, तो हमने उसमें बताया था मिक्स क्रॉपिंग है या इंटर क्रॉपिंग है। ऐसे एक होता है क्रॉप रोटेशन। क्रॉप रोटेशन का मतलब ये होता है कि किस क्रॉप के बाद कौन सी क्रॉप एक ही एरिया में पर्टिकुलर लैंड पर, एग्रीकल्चरल फील्ड पर कौन, किस क्रॉप का कौन सा इंटरवल है, अगर ये जानकारी हो तो बेहतर यील्ड मिल सकती है। इसलिए मिल सकती है, कुछ होती हैं वो डेप्थ से न्यूट्रिएंट्स लेती हैं तो उस लेवल का जो न्यूट्रिएंट्स कम हो जाता है। इसके बाद जैसे किसी की रूट लंबी होती है वो क्रॉप लिया, फिर कम गहराई में जाने वाली रूट ऐसी क्रॉप को लेते हैं। कुछ होते हैं जो नाइट्रोजन ज़्यादा लेते हैं, अगली बार ऐसा लेते हैं जो नाइट्रोजन कम ले, तो नाइट्रोजन जो मिट्टी में रहेगी वो कम नहीं होगी। तो इसी तरीके से यहाँ पर ध्यान देते हैं। जैसे हमने मछली पालन का काम किया तो वहाँ पर अलग-अलग बॉटम फीडर है, मिडिल जोन फीडर है, सरफेस फीडर है, इस टाइप की अगर मिक्स मछलियाँ होंगी और एक दूसरे को हार्म ना पहुँचाएँ तो वो बेनिफिशियल रहेगा। तो इस तरीके से इन बातों पर ध्यान दे करके वैरायटी का सिलेक्शन किया जाता है। जैसे क्रॉप में ध्यान दिया जाता है वैसे इसी तरीके से ऐसे आइए इनलैंड फिशरीज हैं, इनलैंड का मतलब जो अपने यहाँ की हैं। इसी तरीके से एग्जॉटिक फिशेज की बात आती है जो बाहर से लाई गई हैं। तीसरा तरीका एनिमल सोर्स में बीज आती हैं, जहाँ से हमें क्या मिलता है, शहद मिलती है और मोम मिलती है। तो इस तरीके से ये बी कीपिंग पर ध्यान दिया, हम इसको कहते हैं क्या, मधुमक्खी पालन। तो this was all about the short summary, या जितनी बातें कह दिए हैं लगभग कोई चीज़ छूटती नहीं है। फिर जो कन्फ्यूजन होगा चाहे बुक से या फिर ध्यान देंगे, इससे हेल्प मिल जाएगी। समय चूँकि ज़्यादा हो गया है इसलिए हम सोच रहे हैं, वैसे भी इतने लंबे समय तक आप टिक नहीं पाते हैं, किस्त में देखिएगा लेकिन देखिएगा, और बुक में कहीं भी प्रॉब्लम आएगी तो उसकी पूरी समरी आ गई, ना भी देखेंगे तो केवल अब क्वेश्चन पर डायरेक्ट आ सकते हैं। किसी दिन समय मिलता है क्वेश्चन की बात हम फिर से करेंगे। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।